Hello students, welcome again CPS online classes. CPS biology online classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज की क्लास में हम लोग एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, चैप्टर थर्ड प्लांट किंगडम। दो चैप्टर हो गया है। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो, अ, CPS online classes का जो यूट्यूब चैनल है वहाँ की प्लेलिस्ट में जाएं और वहाँ से देख सकते हैं जो भी प्रीवियस लेक्चर कराए गए हैं। स्टूडेंट नोट्स, नोट्स अच्छे से बनाएं और आपको एक चीज़ बहुत अच्छे से समझना होगा कि इस बार जो आपका जो सिलेबस पढ़ना है वो 70% सिलेबस आपको कवर करने हैं 30% बुक से, यानी बुक बोले तो NCERT, ठीक है। तो जो NCERT के 30% पोर्शन है, कुछ टॉपिक्स और कुछ चैप्टर्स को क्या किया गया है, रिमूव कर दिया गया है, ठीक है। 70% कोर्स पे ही आपको वर्क करना है, पर ये 30% जहां पे भी इस 70% के टॉपिकों को समझने के लिए ज़रूरत पड़ेगी, इसको कोरिलेट करते हुए चलेंगे, समझाते हुए चलेंगे, ठीक है। और इस 70% को ही अब आप अपना 100% समझिए और इससे एक भी क्वेश्चन छूटने ना पाए, इस तरीके से तैयारी करिए। तो पेन ले लीजिए, कॉपी लीजिए, स्टार्ट करते हैं और हमारे साथ लग जाइए। आज chapter third plant kingdom start करते हैं। स्टूडेंट प्रीवियस क्लास में एक बार लेक्चर जरूर देख लीजिएगा, R H Whittaker five kingdom classification, जो कि आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। और उसमें एक चीज आपको बता दी गई थी कि five kingdom classification R H Whittaker ने बनाया है, हाँ, और उसमें पहला मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, जिसको हमने सेक-, फ-, फ-, सेकंड चैप्टर में कवर किया है, और थर्ड चैप्टर है हमारा प्लांटी, और फोर्थ चैप्टर जो है वो हमारा एनिमल किंगडम का होगा, ठीक है। यानी फाइव किंगडम जो आर एच व्हिटेकर के हैं वो पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। मल्ट-, हमने आपको बताया है कि प्लांट किंगडम, प्लांट किंगडम में उन्हीं लिविंग ऑर्गेनिज्म को रखा गया है जिन जो मल्टी सेलुलर हैं, जो कैसे हैं, मल्टी सेलुलर। मल्टी सेलुलर और सेल का जो टाइप है वो अगर मल्टी सेलुलर है तो सेल का टाइप कैसा होगा, यूकैरियोटिक, यानी यूकैरियोटिक मल्टी सेलुलर, मतलब वो वाले ऑर्गेनिज्म जो यूकैरियोटिक हैं, जिनके सेल के टाइप यूकैरियोटिक हैं, जो मल्टी सेलुलर हैं, ठीक है। और सबसे बड़ी बात है कि chlorophyll containing having cell wall, जो कि क्लोरोफिल कंटेन करते हैं और साथ में सेल वॉल भी रखते हैं, इस टाइप के ऑर्गेनिज्म को हम एक ग्रुप में रखते हैं और उस ग्रुप का नाम देते हैं KINGDOM PLANTAE. मतलब सिंपल समझो कि all the plants are includes, जितने भी ग्रीन प्लांट्स हैं वो यहाँ पे इंक्लूड किए गए। It is popularly known as plant kingdom. तो KINGDOM PLANTAE को प्लांट किंगडम के नाम से जाना जाता है। भाई ये प्लांट का किंगडम है, मतलब इसमें सारे प्लांट रखे गए हैं, ठीक है। तो प्लांटी, KINGDOM PLANTAE की ये डेफिनेशन याद रखना कि which type of organism are mentioned in kingdom Plantae, eukaryotic multicellular chlorophyll containing having cell wall are grouped under the kingdom Plantae. Okay student, next point, कुछ इस चैप्टर में कुछ टर्म दिए गए हैं जो आपके लिए जानना बहुत जरूरी है। और वो टर्म क्या हो जाता है, जैसे फाइलोजेनेटिक सिस्टम, ये वर्ड सुनने को आता है, या फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन, ठीक है, न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी, साइटोटेक्सोनॉमी, कीमोटेक्सोनॉमी, तो ये कुछ टर्म है, ये एक्स्ट्रा टर्म है, एडवांस टर्म है जो आपको जानना होगा। क्या होता है भाई फाइलोजेनिक रिलेशन? क्योंकि अब देखो बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन सेकंड चैप्टर हमने पढ़ा तो उसमें हमने कहा क्लासिफिकेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम लिविंग ऑर्गेनिज्म को अलग-अलग कैटेगरी में बांट देते हैं।
और वो भी किस बेस पे कैटेगरी बनाते हैं, तो उनके करेक्टरिस्टिक बेस पे, उन कुछ सिमिलर करेक्टरिस्टिक होते हैं तो कुछ डिसिमिलर करेक्टरिस्टिक होते हैं ऑर्गेनिज्म में, तो उस बेस पे हम उन्हें कैटेगरी बनाते हैं। तो अगर हम किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म को कैटेगराइज करें, क्लासिफाइड करें और उसका बेस क्या हो, इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप, यानी एवोल्यूशन, एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप पे, तो उसको कहेंगे फाइलोजेनेटिक सिस्टम या फाइलोजेनिक क्लासिफिकेशन। और हम आपको बता दें मॉडर्न टाइम में जितने भी साइंटिस्ट हैं वो फाइलोजेनेटिक सिस्टम को ही अप्लाई करते हैं, फाइलोजेनिक क्लासिफिकेशन को ही अप्लाई करते हैं। क्या होता है फाइलोजेनिक भाई? सिंपल बात है, अब सिंपल सा समझ लो आप, कुछ नहीं आपको पता है। Suppose this one is organism A, ये कोई ऑर्गेनिज्म ए है, फिर इसने बनाया बी को, फिर बी कोई ऑर्गेनिज्म है, फिर कुछ दिन बाद ये थोड़ा अब एक नया ऑर्गेनिज्म को बनाया सी को, तो बी का इवोल्यूशन या बी की ओरिजिन ए से है, सी की ओरिजिन बी से है। वेरी सिंपल, ये जो चेन है ये किसको फॉलो कर रही है? इवोल्यूशनरी रिलेशन को स्टूडेंट, इवोल्यूशनरी रिलेशन को फॉलो कर रही है, ठीक है। अब ऐसा कहा जाए कि ए के बाद सी बनाया तो, तो ये सी से पहले सी को बी ने बनाया ना कि ए ने बनाया, तो अगर बी नहीं है तो ये इवोल्यूशनरी रिलेशन शो नहीं कर रहा है, मतलब कि उसकी ओरिजिन को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी, न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी क्या होती है भाई? न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी क्या होती है कि जब भी हम किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म को कैटेगराइज करें तो उसमें हमको क्या ध्यान देना है कि assign code each character and analysing the feature. हम उसके प्रत्येक करेक्टर को, मतलब उसके एक दो चार छः दस बीस जो भी करेक्टर हों उसके प्रत्येक करेक्टर को एनालाइज करें, उसके फीचर के बेस पे करेंगे तो न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी होगा, ठीक है। साइटोटेक्सोनॉमी का मतलब होता है कि उसके सेल पे जाएँ, उसके साइटोलॉजिकल इंफॉर्मेशन पे जाएँ और उसमें चेक करें कि उसके नंबर ऑफ क्रोमोसोम कैसे हैं, उसके सेल का स्ट्रक्चर कैसा है और सेल का बिहेवियर कैसा है। तो cell, cellular chromosome, cell structure और सेल के बिहेवियर के बेस पे अगर हम किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म को कैटेगराइज करें या किसी प्लांट को डिवाइड करें तो उसको साइटोटेक्सोनॉमी कहते हैं। दरअसल ये प्लांट के रिगार्डिंग टर्म है। कीमोटेक्सोनॉमी, कीमो, कीमो का मतलब होता है केमिकल कंस्टिट्यूएंट, मतलब कौन सा प्लांट किस तरीके के, अ, जो है, क-, क-, केमिकल को लेता है या किस तरीके केमिकल छोड़ता है वो। The plant to resolve the confusion, sorry, plant, uh, to resolve the confusion मतलब क्या है कि कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जो कि क्या करते हैं कि वो किस तरीके के केमिकल कंपोनेंट लेते हैं, ठीक है, या किस तरीके के केमिकल रिलीज करते हैं, उस हिसाब से उस बेस पे अगर हम उस प्लांट को कैटेगराइज करें, that is the what the chemotaxonomy. Taxonomy मतलब उसको क्लासीफाई करना, उसको कैटेगराइज करना, ठीक है स्टूडेंट। ये थ्री इंपॉर्टेंट टर्म है रिगार्डिंग प्लांट KINGDOM. आगे बढ़ते हैं और हम देखते हैं कि प्लांट की प्रॉपर्टी जानने के बाद अब हम देखते हैं कि प्लांट का इनिशियल टाइम में, इनिशियल टाइम में साइंटिस्टों ने प्लांट को दो कैटेगरी में कैटेगराइज किया था। बोला कि प्लांट इस अर्थ पे जो भी प्लांट हैं, जितने भी प्लांट हैं वो दो तरीके के हैं, एक है क्रिप्टोगैमी, दूसरे है फेनेरोगैमी। क्रिप्टोगैमी का मतलब प्ला-, ऐसे वाले प्लांट जिसमें सीड नहीं होते, फेनेरोगैमी का मतलब ऐसे वाले प्लांट जिसमें सीड होते हैं। तो जिसमें सीड नहीं होते हैं वो कौन कौन है भैया? थैलोफाइटा है, ब्रायोफाइटा है और टेरिडोफाइटा है। थैलोफाइटा जिसमें बेसिकली एल्गी आते हैं। थैलोफाइटा का मतलब आप समझना क्या, एल्गी की बात हो रही है। ब्रायोफाइटा इसको मॉस कहते हैं, टेरिडोफाइटा इसको हम लोग फर्न कहते हैं, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, ये इनमें सीड नहीं होते, इनमें फ्रूट नहीं होते हैं, फ्लावर नहीं होते, कोई फिनोमिना नहीं होती है। लेकिन जो ये प्लांट होते हैं, जो plant with seed, that is what the gymnosperm, angiosperm, ये दोनों सीड वाले होते हैं। पर जिम्नोस्पर्म में जो सीड होता है वो नेक्ड सीड होते हैं, बिल्कुल नामात्र का सीड होता है। एक्चुअल सीड तो एंजियोस्पर्म में देखने को मिलता है, जिसको हम फर्दर मोनोकॉट डाइकोटिलिडॉन में डिवाइड कर लेते हैं। तो इनिशियल टाइम में इसी बेस पे क्लासिफिकेशन किया गया है। मतलब हमें पढ़ना क्या है, हमें पढ़ना है थैलोफाइटा यानी एल्गी के बारे में, ब्रायोफाइटा मॉस के बारे में, टेरिडोफाइटा फर्न के बारे में, जिम्नोस्पर्म एंजियोस्पर्म, इसकी प्रॉपर्टी पढ़नी है इस चैप्टर में, यही चीजें हम पढ़ेंगे। चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं फिर थैलोफाइटा। तो थैलोफाइटा क्या है कि थैलोफाइटा का मतलब ऐसे वाले प्लांट, फाइटा मतलब प्लांट, थैलो माने थैलस, ठीक है। तो ऐसे वाले, और थैलस क्या होता है, थैलस प्लांट का वो स्ट्रक्चर होता है जिसमें ना रूट हो, ना लीफ हो, ना स्टेम हो, ठीक है। तो बिना रूट लीफ स्टेम वाले प्लांट जो होते हैं उन्हीं को थैलोफाइटा कहते हैं। रूट लीफ स्टेमलेस, ठीक है, रूट लीफ और स्टेमलेस प्लांट को ही हम लोग क्या बोलेंगे, थैलोफाइटा में रखेंगे। और एल्गी भी बिल्कुल ये ऐसे ही है, ना इसमें रूट है, ना लीफ है, ना स्टेम है, ठीक है, यानी थैलस है। इसको एक वर्ड में बोले तो क्या बोलेंगे, थैलस। जब बोले थैलस तो आप समझ लेना ना रूट है, ना लीफ है, ना उसमें स्टेम है, पर वो एक प्लांट है और ग्रीन प्लांट है, प्लांट की सारी प्रॉपर्टी पजेस करता है। तो algae is the most important. Mainly Thallophyta जब भी बोला जाए तो आप एल्गी की बात करेंगे, एल्गी यानी थैलोफाइटा, ठीक है। तो it is the simplest plant, it is simplest plant which possess, uh, uh, which possess undifferentiated, जो, जो कि क्या है, अनडिफरेंशिएटेड। क्या अनडिफरेंशिएटेड है भैया, तो वही रूट लीफ और स्टेम जिसका डिफरेंशिएट नहीं है, या इसको दूसरी लैंग्वेज में बोले तो यहाँ पे बोल दीजिए थैलस लाइक फॉर्म या थैलस लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है। तो it is simplest type of plant which have thallus, which have thallus like structure, या which body is not differentiated, या which is undifferentiated, या जिस ऐसे कहिए कि जिसमें, uh, they have no root and no shoot, no root leaf and stem, ठीक है। पर स्टूडेंट एक बात और याद रखना कि इसमें रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन सिंगल सेल का होता है, that is called gametangia. पर it possess the single celled sex organs, that is called what the gametangia, gametangia बोलते हैं सिंगल सेक्स ऑर्गन्स, ठीक है। एल्गी में कौन कौन से, अब algae include, it include only algae, इसके अंदर सिर्फ एल्गी को रखा गया है, किसके अंदर, थैलोफाइटा के अंदर बेसिकली एल्गी को रखा गया है। पुराने कंसेप्ट के अकॉर्डिंग सोचे तो एल्गी, एल्गी को बैक्टीरिया, कुछ बैक्टीरिया को, not at all, कुछ बैक्टीरिया को, एल्गी को और थोड़े लाइकेन को, ठीक है, कुछ फंगस को, सबको उठा के थैलोफाइटा में रखते थे, पर ऐसा नहीं, अभी थैलोफाइटा बोले तो सिर्फ एल्गी समझना है हमको, ठीक है। चलिए अब स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं कैरेक्टरिस्टिक ऑफ एल्गी। एल्गी की क्या, क्या प्रॉपर्टी, मतलब कैसे हम आइडेंटिफाई करेंगे कि ये वाला प्लांट एल्गी है। तो प्लांट बॉडी में क्या होगा, पहली बात तो थैलस होगा, मतलब थैलस होने का सिंपल मतलब हो गया no root no shoot, which may be unicellular, ये यूनिसेलुलर भी हो सकते हैं, और मल्टीसेलुलर भी हो सकते हैं। लेकिन जब मल्टीसेलुलर होंगे तो वो कॉलोनियल फॉर्म में होंगे, फिलामेंटस फॉर्म में होंगे या फिर पैरेन्काइमेटस फॉर्म में होंगे। कॉलोनियल का मतलब ऐसा ग्रुप में, ग्रुप में, ग्रुप में। फिलामेंटस का मतलब group in the form of thread, filament के फॉर्म में, like just like a thread, ठीक है। तो ये चीज याद रखना है। पैरेन्काइमेटस मतलब जैसे पैरेन्काइमा वाले सेल अरेंज होते हैं। तो ये, ये मल्टीसेलुलर यूनिसेलुलर दोनों हो सकते हैं। स्टूडेंट आगे बढ़ते हैं। यूजुअली एक्वेटिक, ये ज़्यादातर तो पानी में ही होते हैं, लेकिन इनकी but, uh, few are also found in the moist terrestrial habitat, लेकिन कुछ इनकी स्पीसीज कुछ नम स्थानों पे, लैंड पे भी पाई जाती है। और जैसे कुछ हो गया जैसे ट्री ट्रंक, ट्री ट्रंक पे भी पाए जाते हैं। वेट रॉक जो भीगी हुई चट्टाने हैं वहाँ पे, मॉइस्ट सॉइल जो गीली मिट्टी है वहाँ पे पाए जाते हैं। इनमें vascular tissue and mechanical tissue नहीं होता, मतलब इसमें जाइलम फ्लोएम बिल्कुल नहीं होते हैं। चलिए, रिप्रोडक्शन तो होता है इनमें, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन फ्रेगमेंटेशन के द्वारा ज़्यादातर होता है। दरअसल इनका स्ट्रक्चर मोस्टली मोस्ट फिलामेंटस होता है, इसलिए इनमें फिलामेंट याद रखना, जब भी कोई फिलामेंटस स्ट्रक्चर हो, चाहे वो एल्गी या फंजाई, एक वेजिटेटिव मोड ऑफ रिप्रोडक्शन होगा, वो उसका नाम है फ्रेगमेंटेशन, ठीक है। तो रिप्रोडक्शन इनका वेजिटेटिव मेथड से होता है। वेजिटेटिव मेथड में कौन सा वेजिटेटिव तो बहुत सारे हैं, fission, budding, fragmentation, regeneration, spore formation, tissue culture, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो उसमें फ्रेगमेंटेशन मेथड से होता है। और अगर ऐसा दूसरा एसेक्सुअल मेथड से होता है, तो पहला वेजिटेटिव मेथड, दूसरा एसेक्सुअल। तो जब एसेक्सुअल मेथड से होता है तो उसमें स्पोर के द्वारा होता है, स्पोर बनते हैं और स्पोर के द्वारा होता है। तो स्पोर किस तरीके के होते हैं? जो स्पोर, स्पोर मतलब ऐसा स्पोर जिसमें फ्लैजेला टाइप का स्ट्रक्चर हो, जिसकी जरिए वो मूव कर सके। तो ये जूस स्पोर, ठीक है, जूस स्पोर के द्वारा इनका क्या होता है, रिप्रोडक्शन होता है। तो ये आप चार प्रॉपर्टी बिल्कुल नहीं भूलेंगे। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, आप ये पॉइंट अगर आप देख चुके हो कि ये चार प्रॉपर्टी जो यहाँ पे दे दी गई है, इसको आप बिल्कुल मत भूलना। क्या कि इनका रिप्रोडक्शन पैटर्न और दूसरा, अ, ये थैलस वाला स्ट्रक्चर और इनकी ऑकरेंसी और साथ साथ वैस्कुलर टिश्यू का ना होना, ठीक है स्टूडेंट। स्टूडेंट इतना ही नहीं, इसमें, अ, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी होता है, मतलब vegetative by fragmentation, asexual, uh, reproduction by, uh, zoospore, और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी होता है by fusion of two gamete, दो गैमेट के फ्यूजन से, मतलब गैमेट के फ्यूजन से इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी होता है। और जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वो आइसोगैमस हो सकता है, एनआइसोगैमस हो सकता है, ओगैमस हो सकता है। तो ओगैमस आपको वॉलवॉक्स में देखने को मिलेगा। एनसीईआरटी के एग्जाम्पल है, एनसीईआरटी के एग्जाम्पल भी अपने आप में क्वेश्चन है, ठीक है। आइसोगैमस स्पाइरोगायरा, ठीक है, ये एग्जाम्पल याद रखना। अब आइसोगैमस, आइसो मतलब होता है सेम। अगर मैं आइसोगैमस की बात करूं, अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आप जानते हैं कि एक मेल गैमेट, दोनों मेल गैमेट फ्यूज होते हैं, ठीक है, फ्यूज होते हैं तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, फर्टिलाइजेशन। और जो बनता है प्रोडक्ट उसको क्या बोलते हैं, जाइगोट, यही तो बोलते हैं। दो गैमेट का फ्यूज होना, दोनों हैप्लाइड गैमेट होते हैं, दोनों फ्यूज होते हैं तो फ्यूजन ही फर्टिलाइजेशन है। और उसके बाद जो बनता है वो क्या है, जाइगोट है। पर यहाँ पर यहाँ पर अगर मैं कहूँ कि आइसोगैमस, इसका मतलब है कि दोनों गैमेट क्या हैं, सेम है। दोनों गैमेट क्या हैं, सेम है, दोनों गैमेट सेम है। जैसे ये ए है तो ये भी ए है, सेम गैमेट, और ये फ्यूजन हो रहा है फिर जाइगोट बन रहा है, that is what isogamous, ठीक है। एनिसोगैमस, एनिसोगैमस का मतलब होता है कि एक गैमस जो है, ये एक, एक गैमेट जो है वो क्या है कि मोसाइल है और दूसरा नॉन मोसाइल है, मतलब कि इसका स्ट्रक्चर इसका स्ट्रक्चर डिफरेंट है। तो उसको क्या, अगर ऐसे गैमेट दोनों हैप्लॉइड गैमेट फ्यूज होकर जाइगोट बना रहे हैं तो एनिसोगैमस। ओ गैमस का में क्या हो जाता है, ओ गैमस में हो जाता है कि एक गैमेट बड़ा है, ओ मतलब डिफरेंट, एक बड़ा है एक छोटा है, ये भी हैप्लॉइड है ये भी हैप्लॉइड, ऐसे गैमेट मिलकर जाइगोट बनाएंगे तो भी क्या होगा, हो गया। तो कहने का मतलब है कि चाहे ओ गैमस हो चाहे एनिसोगैमस हो, इसमें क्या होते हैं, दोनों गैमेट क्या होते हैं, सिमिलर नहीं होते, पर आइसोगैमस में जो भी गैमेट का फ्यूजन होता है, हाँ, एल्गियों के लिए, तो वो क्या होते हैं, सेम होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। लाइफ साइकिल, इनका जो लाइफ साइकिल है वो एल्गी में एक चीज़ याद रखना, इसका लाइफ साइकिल जो है वो हैप्लॉन्टिक, डिप्लॉन्टिक और हैप्लोडिप्लॉन्टिक तीनों पैटर्न शो करते हैं। हैप्लॉन्टिक का मतलब ऐसा भी हो सकता है कि इनकी हैप्लॉइड स्टेज लंबे समय तक रहे, सॉरी, हाँ, इस तरीके, मान लो ये पूरी लाइफ साइकिल है, एक प्लांट एल्गी यहाँ से चला और पूरी अपनी लाइफ इतने समय में पूरी करता है, तो उसका जो टाइम एन है, ये एन है वो हैप्लॉइड स्टेज में लंबे समय तक रहेगा, डिप्लॉइड स्टेज में कम रहेगा, तो यानी N dominant over the two N, ये ज़्यादा है ये कम टाइम के लिए है, ग्राफ के जरिए आप समझिए। तो ये हो गया हैप्लॉन्टिक। अगर यही ऐसा होता कि ये टू एन होता और ये एन होता, मतलब डिप्लॉइड स्टेज में ज़्यादातर रहता है, तो कुछ डिप्लॉइड स्टेज में ज़्यादातर रहते हैं, तब ये हो गया डिप्लॉन्टिक। अगर ये ऐसा वाला डायग्राम होता कि इस तरीके का, जितना एन उतना ही two N, N two N बराबर होते हैं, तब इनको बोलते हैं हैप्लो डिप्लॉन्टिक, मतलब गैमेटोफिटिक स्टेज एन और स्पोरोफिटिक स्टेज टू एन क्या है, वो बराबर हैं। इसमें क्या है, स्पोरोफिटिक स्टेज जो है वो क्या है, dominant over the gametophytic stage, ठीक है, ये चीज़ को याद रख लेना। चलिए आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट। तो अब बात करते हैं एल्गी की। तो एल्गी जो होते हैं वो कितने तरीके के होते हैं, बेसिकली थ्री टाइप के एल्गी हैं। हमारी बुक में कहती है कि क्लोरोफाइसी जिसको ग्रीन एल्गी बोलते हैं, फियोफाइसी जिसको ब्राउन एल्गी कहते हैं, रोडोफाइसी जिसको रेड एल्गी कहते हैं। तो green algae, brown algae, red algae, तीन तरीके की एल्गी पढ़नी है। ग्रीन एल्गी कहाँ पाई जाती है, फ्रेश वाटर में पाई जाती है। ब्राउन एल्गी और रेड एल्गी कहाँ पाई जाती है, मैराइन वाटर यानी खारे पानी में पाई जाती है। ग्रीन एल्गी यूनिसेलुलर होते हैं और ज़्यादातर यूनिसेलुलर होते हैं, ठीक है, ग्रीन एल्गी ज़्यादातर यूनिसेलुलर होते हैं और ब्राउन एल्गी यूनिसेलुलर बिल्कुल नहीं होते हैं, और रेड एल्गी कुछ ही स्पीसीज यूनिसेलुलर हैं, सब तो नहीं हो सकते, ठीक है। ये थोड़ी सी स्पेशलिटी है जिसको आपको ध्यान रखना है। अच्छा, ये ग्रीन है तो क्यों ग्रीन है? अगर आप ये सोचते हैं कि ग्रीन क्यों है ये, तो सिंपल है कि इनमें क्लोरोफिल ए बी टाइप का है, इसमें ए सी टाइप का है, उसमें ए डी टाइप है। ए बी है इसलिए ग्रीन है, ए सी है इस वजह से ये क्या है, थोड़ा सा ब्राउन and A D type, तो ये क्या हो गया, रेड हो गए। आपको बता दें chlorophyll A B C D E और ये पांच टाइप के, अ, क्लोरोफिल होते हैं। होते तो सब ग्रीन है, पर इनका एक अलग-अलग शेडो होता है, ग्रीन में भी अलग-अलग शेडो होते हैं। चलिए स्टूडेंट, दूसरी बात, ये जो क्लोरोफिल ए है, जो, जो सॉरी, जो जो ग्रीन एल्गी है, जो ये ग्रीन है, याद रखना ये ग्रीन एल्गी है, ये ब्राउन एल्गी है और ये रेड एल्गी है। तो जो ग्रीन एल्गी है ये फूड स्टार्च के फॉर्म में स्टोर करते हैं, लेकिन जो ब्राउन एल्गी हैं वो लैमिनेरियन के फॉर्म में फूड स्टोर करते हैं, और जो रेड एल्गी हैं वो फ्लोरिडन स्टार्च, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फ्लोरिडन स्टार्च जो है वो कौन बनाते हैं, तो रेड एल्गी बनाते हैं, फ्लोरिडन स्टार्च, ठीक है। सेल वॉल सेलुलोज की बनी हुई है, इसमें सेलुलोज के साथ साथ एल्जिन एक कंटेंट जुड़ जाता है, और इसमें सेलुलोज के साथ साथ कुछ, अ, पॉलीसल्फेट एस्टर जुड़ जाते हैं सेल वॉल के कंपोजिशन में। इसके बाद इसमें क्या होता है कि एक केमिकल है फ्यूकोजेंथिन, फ्यूकोजेंथिन जो होता है उसकी वजह से ये ब्राउन कलर लेते हैं ज़्यादातर। क्लोरोफिल ए सी के अलावा एक और कैरोटिनाइड्स है फ्यूकोजेंथिन, ठीक है, ये एक तरीके का और पिगमेंट है। तो फ्यूकोजेंथिन जो है वो प्रेजेंट होता है और इसमें फ्यूकोजेंथिन नहीं होता है, ठीक है, सिर्फ क्लोरोफिल होता है प्लेन। और इसमें भी फ्यूकोजेंथिन नहीं होता, इसमें फ्यूकोजेंथिन की जगह फाइको एरिथ्रिन होता है, ठीक है, फाइको एरिथ्रिन की वजह से ये रेड होते हैं, फ्यूकोजेंथिन की वजह से ये ब्राउन होते हैं। मतलब chlorophyll A C plus fucoxanthin, that's why ये क्या हो गए, ब्राउन हो गए। Chlorophyll A D plus red, that's why ये क्या हो गए, क्या हो गए, रेड हो गए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जो स्पोर होते हैं, मतलब इनमें, अ, जो स्पोर बनते हैं रिप्रोडक्शन करने के लिए, सेक्सुअल स्पोर, मोशाइल होते हैं, इसमें, इसमें भी जो स्पोर है, पर रेड एल्गी में जो स्पोर एब्सेंट होते हैं। ये पॉइंट नोट कर लो आप, क्या कि रेड एल्गी में जो स्पोर नहीं होते हैं। अब कुछ एग्जाम्पल मेरे सामने आ जाते हैं कि भाई कौन-कौन से लोग हैं जो ऐसी प्रॉपर्टी दिखा रहे हैं, कौन-कौन से लोग हैं। तो हमने बताया भाई कि क्लैमिडोमोनास यूनिसेलुलर है, यूलोथ्रिक्स, स्पाइरोगायरा, जनरली हमारे यहाँ तालाब वगैरह में अवेलेबल है ये सब। तो क्लैम-, ये यूलोथ्रिक्स, स्पाइरोगायरा, क्लैमिडोमोनास क्या है भैया, तो ये जो है ग्रीन एल्गी है। फ्यूकस, सार्गासम, एक्टोकार्पस, ये क्या है, ब्राउन एल्गी है। पॉलीसाइफोनिया, जिलिडियम और पोरफायरा, ये सब क्या है, रेड एल्गी हैं, ठीक है student. This all about algae and it's their classification. अब हम बात करेंगे कि एल्गी का हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंस है। तो आपको बता दें कि एल्गी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ एल्गियों का हम लोग इस तरीके से यूज़ करते हैं, जैसे अ नंबर ऑफ ब्राउन, कुछ ब्राउन एल्गी हैं जैसे लेमिनेरिया, सारगासम, इसको हम लोग, अ, एज अ फूड, ये फूड के फॉर्म में यूज़ करते हैं। कुछ कंट्री में एज अ फूड लेते हैं, ठीक है, या फूड या पशुओं के चारे के लिए as a fodder, food and fodder के यूज में यूज। एक फ्यूकस एल्गी है, फ्यूकस ये क्या ब्राउन एल्गी है, और लेमिनेरियन ये भी ब्राउन एल्गी है। इसमें आयोडीन बहुत होती है, आयोडीन बहुत होती है, तो आयोडीन के सोर्स के रूप में भी इसको लिया जाता है। लेमिनेरियन जो होती है और Ascophyllum have antibiotic property. Laminaria और एस्कोफाइलम ये दो तरीके के एल्गी का नाम लिया लिखा गया है। ये एंटीबायोटिक प्रॉपर्टी होती है, मतलब यहाँ से एंटीबायोटिक भी बनाए जाते हैं, ठीक है। एक और इंपॉर्टेंस क्या है एल्गी का, देखो बहुत सारे इंपॉर्टेंट, पर यहाँ कुछ स्पेसिफिक इंपॉर्टेंट हम ले रहे हैं। एक alginic acid obtain from the Fucus, Fucus जो कि ब्राउन एल्गी है उससे एल्जीनिक एसिड ऑब्टेन की जाती है। फ्यूकस और सारगासम ये दोनों से, फ्यूकस और सारगासम दोनों से एल्जीनिक एसिड ऑब्टेन की जाती है, जो कि इमल्शन के लिए, emulsion which used as a emulsion, जो इमल्शन में हेल्प करती है, ठीक है। तो इमल्शन के प्रोसेस में, अ, जो है हेल्प करती है, ठीक है। तो this all about the economic importance of algae. तो इस चीज, इस तरीके से आप एल्गी का ये वाला जो टेबल है आपको दो बार अच्छे से टेबल को पढ़िएगा, सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। स्टूडेंट नेक्स्ट क्लास में हम लोग बात करेंगे ब्रायोफाइटा के लिए, तब तक के लिए धन्यवाद।